Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. तो जैसे आप ऑलरेडी जानते हैं कि हमने CLASS 11 PHYSICS में जो MATHEMATICAL TOOLS हैं वो स्टार्ट किए हुए हैं एंड uh, आखिरकार हम आ चुके हैं अपने बहुत ही इंपॉर्टेंट MATHEMATICAL TOOL की तरफ जिसका नाम है differentiation. अब देखिए बात बहुत सिंपल है, मैथमेटिक्स के अंदर जो differentiation है वो बहुत ही बड़ा चैप्टर है, उसमें कई सारे एक्सरसाइजेज आपको दिए जाते हैं एंड uh, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट जो हमारे इक्वेशन या फंक्शंस होते हैं उनको डिफरेंशिएट करना सिखाया जाता है। बट देखिए हम बात कर रहे हैं फिजिक्स की, और फिजिक्स के अंदर इवन टिल कॉम्पिटिटिव लेवल तक हमें कुछ ही differentiation के बारे में पता होना चाहिए, कुछ ही फंक्शंस को कैसे डिफरेंशिएट करना है उसके बारे में पता होना चाहिए, थोड़ा उनके रूल्स के बारे में पता होना चाहिए। तो जितना हमें चाहिए हमारे फिजिक्स के अंदर ताकि आप कॉम्पिटिटिव लेवल तक इसका इस्तेमाल कर सको, उतना मैं आपको इन वीडियोस में दिखा दूँगा। देखिए differentiation के अंदर एक्चुअली क्या होता है कि पहले तो आज आपको जो मैं सिखाऊँगा वो है कि एक नॉर्मल कोई हमें इक्वेशन दी जाए और उसको डिफरेंशिएट करना हो तो कैसे किया जा सकता है। उसके बाद आपको कुछ रूल्स बताऊँगा कि अगर दो फंक्शन मल्टीप्लाई हो, डिवाइड हो तो उसमें क्या करना है उसके बारे में बताऊँगा। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट हम स्टडी करेंगे कि किसी फंक्शन का मैक्सिमा या मिनिमा निकालना हो तब हमें क्या करना पड़ता है और मैक्सिमा मिनिमा बेसिकली मतलब क्या होता है, इन सब बारे में हम स्टडी करेंगे इन इस differentiation के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स के अंदर। ऑब्वियस है या तो मैं दो पार्ट में खत्म करूँगा या मैक्स तीन, तीन पार्ट में खत्म होगा, लेकिन differentiation पूरी तरह खत्म जरूर हो जाएगा और अच्छे तरीके से मैं चाहता हूँ कि आपको समझ में आए, बिकॉज अगर आपको differentiation और उसके बाद हम करेंगे इंटीग्रेशन, तो अगर ये दो चीज़ें आपको अच्छी तरह से आती हैं तो आपको पूरी फिजिक्स के अंदर कभी कोई प्रॉब्लम आएगी ही नहीं। तो ये समझ जाइए कि ये अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट MATHEMATICAL TOOL है, इसको समझना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए आराम से स्टेप बाय स्टेप आराम से बैठिए, इसको समझें और नोट्स बनाइए, लिखो अच्छे से। जितना आप लिखोगे आपको उतना अच्छे से ये समझ में आएगा। और हाँ, ऊपर जितने भी चैनल और जो पेजेस दिए गए हैं उनके जो लिंक्स है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। देखिए जैसे मैंने आपको आज ऑलरेडी बताया कि आज हमने डिस्कस करना है बेटा differentiation के बारे में। देखिए पता क्या बात है, आप ये वर्ड बहुत बार सुनोगे, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप इसको समझो कि differentiation का बेसिकली मतलब क्या होता है और हम उसका इस्तेमाल क्यों करते हैं, what is the reason behind it. I think और even I believe in this कि अगर आपको रीज़न समझ में आ जाएँगे क्यों हम इसका इस्तेमाल करते हैं तो आप ये आसानी से समझ भी पाएँगे और आराम से कर भी पाएँगे। सो देखिए, अगर आपको याद हो लास्ट फ्यू वीडियोस के अंदर मैंने आपको ग्राफ्स के बारे में सब अच्छी बातें समझाई थी कि जैसे स्ट्रेट लाइन ग्राफ हो तो उसको कैसे स्टडी किया जाता है या इंटरप्रेट किया जाता है। उसी तरह अगर मेरे पास पैराबोलिक कर्व हो या क्वाड्रेटिक इक्वेशन का ग्राफ बनाना हो तो कैसे उसको किया जाता है। लेकिन उन ग्राफ्स के अंदर सबसे बड़ी खास बात क्या थी, पहले वो खास बात को समझने की कोशिश करें।
देखिए, बात सिर्फ इतनी है कि जब हम किसी भी ग्राफ को प्लॉट करते हैं तो ऑब्वियस है कि हम हमेशा एक ऐसे फंक्शन को इसमें स्टडी करना चाहते हैं जो किसी और वेरिएबल पर डिपेंडेंट होता है। मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि मान लीजिए अगर मैं कहूँ कि y जो है वो मेरा f of x है। अब f of x का मतलब क्या होता है? मतलब y जो है वो डिपेंड करता है मेरे वैल्यू ऑफ x पे। क्या करता है? ये डिपेंड करता है मेरे वैल्यू ऑफ x पे। मतलब ये कि x की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज अगर मैं इस फंक्शन में डालूं तो मुझे y की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज मुझे मिल जाएंगी। एक एग्जाम्पल के तौर पे समझाता हूँ, क्योंकि मुझे आपको ना बहुत डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल देकर समझाना पड़ेगा कि एक्चुअली में differentiation का मतलब क्या होता है। सो, जैसे कि देखिए y is equal to मान लीजिए मैं लिख देता हूँ एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। तो ये क्या है, ये मेरा एक फंक्शन हो गया या इक्वेशन, ये ऑब्वियस है क्वाड्रेटिक यहाँ पे दिख रही है, और y जो है वो इस पे डिपेंड करता है x की वैल्यू पे। अब जैसे अगर मैं x को जीरो पुट कर दूंगा तो y की वैल्यू ऑटोमेटिकली वन आ जाएगी। X को मान लीजिए मैं वन पुट कर दूं तो y की जो वैल्यू है वो आपकी टू आ जाएगी। ऐसे मैं अगर थ्री टू पुट करूंगा तो फाइव आ जाएगा, एंड सो ऑन। मेरे कहने का सिर्फ इतना मतलब है कि x की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू डालते जाओगे तो y की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज आपको मिलती जाती है। तो क्योंकि x की मैं डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू डालता हूँ और इसको मैं कोई भी वैल्यू डाल सकता हूँ, एक लिमिट के अंदर कोई भी वैल्यू डाल सकता हूँ, तो इसको कहा जाता है बेटा इंडिपेंडेंट वेरिएबल। इंडिपेंडेंट वेरिएबल। वीडियो को एंड तक जरूर देखना, कोई स्किप नहीं करना। अच्छी बातें आपको तभी समझ में आती है अगर आप उसको ध्यान से सुने और समझें, तभी आएगा, नहीं तो नहीं आता ये चीज। और जो y है, y क्या है? Y है बेटा आपका डिपेंडेंट वेरिएबल। क्या है आपका? ये है डिपेंडेंट वेरिएबल, मतलब एक ऐसा वेरिएबल जो किसी फंक्शन पे डिपेंडेंट हो। जैसे y मेरे x की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज पे डिपेंड करता है, तो एक डिपेंडेंट होता है, एक मेरा इंडिपेंडेंट होता है। तो जो भी हमारा इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है उसको हमेशा x axis में हम लिखते हैं या उनके वैल्यूज को यहाँ पे प्लॉट किया जाता है। और जो भी मेरा डिपेंडेंट वेरिएबल होता है उसको हमेशा y axis में हम स्टडी करते हैं, ठीक है। तो ग्राफ एक्चुअली क्या बताता है हमें? ग्राफ हमें ये बताता है कि ये दो जो फंक्शंस हैं आपके या ये दो वेरिएबल्स जो हैं वो एक दूसरे पे कैसे डिपेंड करते हैं। जैसे अगर मैं स्ट्रेट लाइन ग्राफ बना दूंगा तो आप कहेंगे यार ये दोनों एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, मतलब x जिस रेशियो में बढ़ रहा है y उसी रेशियो में बढ़ता जा रहा है, ठीक है। और अगर मान लीजिए मैं कर्व्ड ग्राफ बना देता हूँ, तो अगर पैराबोला बन रहा है तो मैंने आपको ऑलरेडी इसकी वीडियो में समझा चुका हूँ कि कैसे y मेरे x square पे डिपेंडेंट होता है या x कैसे y square पे डिपेंडेंट होता है, उसका ग्राफ कैसे बनता है, वो हमने स्टडी किया हुआ है।
तो इन सब में अब जो बात आती है कि सर ये differentiation का मतलब क्या है, वो मैं आपके साथ अब डिस्कस करने जा रहा हूँ। देखिए, differentiation एक्चुअली में सबसे पहले तो हेल्पफुल होता है किसी भी कर्व्ड ग्राफ के लिए। स्ट्रेट होना चाहिए, कर्व्ड ग्राफ होना चाहिए, और उस ग्राफ के अंदर differentiation हमें ये बताता है कि अगर मैं x में थोड़ी सी भी अगर चेंज लेके आऊँ तो उसके विद रिस्पेक्ट टू मेरे y में कितना चेंज आएगा। सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा, बट मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं, प्लीज समझना। जैसे कि अगर आप इस इक्वेशन को देखो, इस इक्वेशन में अगर मेरे x में वन का डिफरेंस आता है, ठीक है, कितना आता है, वन का डिफरेंस आता है, तो y में भी आप देख सकते हो मेरे वन का डिफरेंस आ रहा है। सो चेंज इन y इसमें वन है और यहाँ पे चेंज इन x जो है वो भी वन है। चलिए अब x को टू पुट करते हैं। अब जैसे मैं यहाँ पे थोड़ा, अगर मान लीजिए मैं यहाँ पे x equal to two put कर देता हूँ तो y जो है वो आपका फाइव आ जाएगा। तो आप क्या देख रहे हो, आप ये देख रहे हो कि अगर मैं मान लीजिए इसमें वन का चेंज अगर और लेके आऊँ तो y में आपको थ्री का चेंज मिलेगा। जैसे टू के बाद फाइव होगा तो डिफरेंस करेंगे तो आपको थ्री मिल रहा है। तो अगर मैं इसको इस यहाँ पर इसको ड्रॉ करूंगा तो ऑब्वियस है कर्व्ड ग्राफ मुझे मिलेगा। उस कर्व्ड ग्राफ के अंदर मेरे y में कितना चेंज आ रहा है with respect to the change in x, उसको स्टडी करने के लिए हमने differentiation का इस्तेमाल किया। लेकिन बात वहीं खत्म खत्म नहीं होती। अब differentiation को अच्छे से समझने के लिए पहले मैं एक ग्राफ की हेल्प से आपको वो समझाने की कोशिश करता हूं। तो देख लीजिए, मान लेते हैं बेटा कि मेरा जो ग्राफ है कुछ इस तरह से आपका ग्राफ है आपका, ठीक है, ये इस तरह से ग्राफ है मेरा। अब यहाँ पे क्या है, मान लेते हैं कि एक पॉइंट मेरा यहाँ पे ले लेता हूँ, लेट इट बी पी, ठीक है, एक पॉइंट मान लीजिए यहाँ पे ले लिया पी मैंने, और एक पॉइंट जो है बेटा यहाँ पे ले लिया मैंने लेट इट बी क्यू, ठीक है, दो पॉइंट्स मैंने कंसिडर कर लिया, एक पी और एक क्यू। अच्छा, अब अगर मैं इसे कोऑर्डिनेट्स चेक करूं तो यहां से यहां तक ये क्या है आपका x है, और यहां से यहां ये आपका y है। तो इसका जो कोऑर्डिनेट है ऑफ कोर्स में हो जाएगा बेटा x कॉमा वाई, ठीक है, तो ये इसका कोऑर्डिनेट हो गया। अब मैं क्या कर रहा हूं कि मैं P से Q की तरफ गया हूं और इसमें जो चेंज आया है वो मान लेते हैं सिर्फ x का चेंज आया है, और x में चेंज कितना है, मान लो डेल्टा x का चेंज आया है। मतलब ये कि इनिशियली y जो है वो क्या है, मेरा फंक्शन ऑफ x है, अब मैंने क्या किया, मैंने इसमें जो चेंज लेके आया हूँ वो डेल्टा एक्स का चेंज लेके आया हूँ। डेल्टा एक्स मतलब होगा ये, डेल्टा एक्स का मतलब होता है चेंज। अब आप बोलेंगे सर चेंज का मतलब क्या है, मैं थोड़ा एग्जांपल के तौर पे बताता हूँ। जैसे मान लो ये आपका एक्स है, ये डेल्टा एक्स हो गया बेटा आपका यहाँ पे, तो ओरिजिन से इसकी जो वैल्यू होगी मान लेते हैं x2 है, तो x2 minus x is the change in x when you move from P to Q। मैं फिर से बता रहा हूँ, जब आप P से Q की तरफ जाते हो तो जो x में चेंज आ रहा है वो मेरा डेल्टा x है। जो डेल्टा जो होता है, डेल्टा x जो होता है, डेल्टा वर्ड जो डेल्टा है वो एक्चुअली किसको रिप्रेजेंट करता है, चेंज को रिप्रेजेंट करता है कि मेरे x की वैल्यू में कितना फर्क पड़ रहा है जब मैं P से Q में जा रहा हूँ। चलो बात ये समझ में आती है। तो ये मेरा हो गया चेंज इन x। उसी तरह जब मैं P से Q की तरफ गया तो जो y में चेंज आया है वो मैं रिप्रेजेंट कर देता हूं डेल्टा y से। तो डेल्टा x रिप्रेजेंट कर रहा है चेंज इन x को और डेल्टा y रिप्रेजेंट कर रहा है चेंज इन y को। कोई प्रॉब्लम नहीं है, इतनी बात तो समझ में आ गई होगी आपको। सो, मैंने ये देखा कि y जो था वो फंक्शन ऑफ x था, तो अब जब मैं p से q की तरफ गया तब अब नया वैल्यू क्या आएगी, y प्लस डेल्टा y होगी आपकी नई वैल्यू इस q की, और x में क्या चेंज आया था, डेल्टा x का चेंज आया था, ये तो आपने पढ़ लिया। सो y क्या था, फंक्शन ऑफ x। ये किसके लिए है, ये p पॉइंट के लिए हो गया, ये किस लिए है, ये q पॉइंट के लिए हो गया, राइट, p पॉइंट के लिए हो गया, ये q पॉइंट के लिए हो गया, क्योंकि इसके कोऑर्डिनेट जो हैं वो हो जाएंगे बेटा x plus delta x, x plus delta x comma y में देखूंगा तो आ जाएगा y प्लस डेल्टा y। तो ये रिजल्ट मुझे तब मिला जब इस वैल्यू को इस फंक्शन में डाला, जैसे कि, अम, जैसे पहले मेरा जीरो था वन आ गया, तो अब ये जो वन है इसमें डेल्टा एक्स कितना हो गया, यहाँ पे वन का आ गया। तो जैसे मैंने वैल्यू यहाँ डाली तो मेरे पास y जो आएगा वो नई वैल्यू होगी y की, इनिशियल के साथ उसका चेंज सिर्फ वन का है। तो ऐसे हमें इसको स्टडी करना होता है। तो मैथमेटिक्स भी काफ़ी अच्छा करा दूंगा <laughs> तो थोड़ा ध्यान से समझें कि है क्या, थोड़ा विजुअलाइज करने की कोशिश करें तो यू विल अंडरस्टैंड कि यहाँ पे हो क्या रहा है। चलो ठीक है, तो अगर मुझे डेल्टा वाई चाहिए, अगर मुझे सिर्फ यही देख, देखो पहला कोऑर्डिनेट क्या था एक्स कोमा वाई, अब बन गया x plus delta x y plus delta y. अगर मैं सिर्फ इतने चेंज को ही सिर्फ स्टडी करना चाहता हूँ तो इन दो इक्वेशन को मुझे आपस में सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो मान लेते हैं ये इक्वेशन नंबर टू है, ये आपकी इक्वेशन नंबर वन है। तो मैंने क्या किया, टू माइनस वन कर दिया। जैसे टू माइनस वन किया तो मेरे पास क्या आया, मेरे पास आ गया y plus delta y minus y is equal to function x plus delta x minus function of x. ये आ गया मेरे पास। समझ में आती है बात को?
नेक्स्ट मैंने क्या किया, जब इनको सब देखो y से y तो कैंसिल हो जाएगा, आपके पास क्या आ गया डेल्टा y, और डेल्टा y क्या आ गया आपके पास f x minus delta x minus f of x, ये आ गया मेरे पास, कोई दिक्कत नहीं है। I hope ये तो समझ में आ गया कि मैं क्या कर रहा हूँ, ठीक है, गुड। अब मैंने क्या किया, इन दोनों तरफ मैंने डेल्टा एक्स से डिवाइड कर दिया। देखिए डेल्टा एक्स से डिवाइड कर दिया, ये सारे को मैंने डेल्टा एक्स से डिवाइड कर दिया। तो अब ये delta x by delta y क्या बता रहा है, देखिए, so delta y upon delta x आपको बताता है the average, please understand, average rate of change of, uh, of the variable of the function कह सकते हो, of the function when the value of variable x, variable x changes, changes in the interval between, interval between x and x plus delta x। अब क्या मतलब है इसका? इसका मतलब ये है कि मेरे y में एक्चुअली में कितना चेंज आ रहा है जब मेरे x में चेंज आता है फ्रॉम P to Q। जब मैं P से Q गया तो मेरे x में चेंज आया, उस, उसके विद रिस्पेक्ट टू, उसके हिसाब से मेरे y में कितना चेंज आया, तो वो होता है delta y upon delta x। इसको एवरेज रेट कहा जाता है। एवरेज का मतलब होता है कि ऑन एन, देखो ये क्या है ना, कर्व्ड ग्राफ है, तो ये होता है कि ऑन एन एवरेज बता दे यार y में कितना चेंज आया जब मैं, अ, x से लेके x प्लस डेल्टा x तक गया तो y में लगभग कितना का चेंज आ गया। जैसे अगर कोई मुझे बोले कि मैं 0 से 2 में गया तो बताया यार लगभग कितना का चेंज आया मेरे y में, तो मैं तो मेरे पास चलो वैल्यूज हैं तो मैं डायरेक्टली बता सकता हूँ यार। देखो आप देख सकते हो कि जब 0 से तुम 2 तक जाते हो तो आपकी जो y में चेंज आता है वो 1 से लेके 5 तक है, मतलब लगभग 4 का चेंज आ जाता है जब आप, अ, 0 से x इक्वल टू 2 तक जाते हो तो, तो y में लगभग 4 का चेंज आता है, 4 की वैल्यूज में चेंज डिफरेंस आ जाता है दोनों में। तो ये होता है बेटा आपका delta y upon delta x, ठीक है। जो चीज आप इसको देख रहे हो ये क्या है, ये एक्चुअली में तो देखो अगर एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ होता तो ये एक्चुअली में क्या है, ये एक्चुअली में आपका स्लोप होता ग्राफ का अगर स्ट्रेट लाइन होता, बट ये कर्व्ड लाइन है, और क्योंकि ये कर्व्ड लाइन है सिर्फ इसी वजह से स्लोप को अगर मुझे फाइंड करना है तो मुझे ना ये जो डेल्टा एक्स का रेंज है ना इसको थोड़ा कम करना पड़ेगा।
कम करना पड़ेगा। और यहीं से हमारी differentiation की शुरुआत होती है। सो देखिए मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, समझना आ जाएगा समझ में, डोंट वरी। मतलब क्या है, मतलब समझाना मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्या करूँ, आदत से मजबूर हूँ, तभी थोड़ी वीडियोस लंबी बन जाती हैं, बट आई वांट कि आप अच्छे से समझो कि हम कर क्या रहे हैं। तो देखिए ये मेरा कर्व था, राइट। अब इस कर्व के अंदर मैंने दो पॉइंट लिए थे, राइट। ये, ये पॉइंट ले लिया पी और ये एक पॉइंट ले लिया था क्यू। अब हमने क्या किया बेटा कि इनके बीच में जो चेंज था, ये वाला जो चेंज था डेल्टा एक्स, अब इस डेल्टा एक्स की वैल्यू को ना मैंने कम करना शुरू कर दिया। अब जैसे जैसे कम, कैसे कम करने का मतलब क्या होता है, कम करने का मतलब होता है ये जो पी क्यू है ना आपका, इसको मैं धीरे धीरे पी की तरफ लाना शुरू कर दिया या पी को क्यू की तरफ लाना शुरू कर दिया। तो जैसे मान लो ये क्यू है, अगर मैं यहाँ आऊँगा क्यू डैश पॉइंट पे, ठीक है, आप देख सकते हो कि अब मेरे जो डेल्टा एक्स की वैल्यू वो कम होती जा रही है। अब मान लीजिए मैं यहाँ पे आया था क्यू डबल डैश में, तो वैल्यू और कम हो जाएगी। यहाँ आ जाऊँगा तो क्यू ट्रिपल डैश में, तो वैल्यू और डेल्टा एक्स की वैल्यू कम हो रही है। तो मतलब ये कि पी और क्यू एक दूसरे के इतने नज़दीक में लेके आऊँ, इतने नज़दीक लेके आऊँ कि लगभग वो मुझे एक पॉइंट जैसा ही दिखाई देना शुरू हो जाए। तो जब हम ये ऐसा करते हैं तो क्या होता है उसको देखते हैं। तो अभी तक हमने पढ़ा कि delta y upon delta x, जो कि rate of change of y with respect to x है, बेसिकली आप देख रहे हो कि वाई में कितना चेंज आ रहा है विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो होता है बेटा function of x plus delta x minus function of x बेटा डिवाइडेड बाय हमारे पास आएगा डेल्टा एक्स, ठीक है। अच्छा, तो जब हम ये कहते हैं ना कि मैं अपने पॉइंट को बहुत नज़दीक लेके आया पी की तरफ, तो बेसिकली हो क्या रहा है कि मेरा जो डेल्टा एक्स की वैल्यू है उसको मैं लगभग जीरो की तरफ लेके आ रहा हूँ। जीरो नहीं है बट लगभग जीरो लेके आ रहा हूँ, क्योंकि जैसे जैसे पॉइंट नज़दीक आएगा बेटा डेल्टा एक्स की वैल्यू छोटी होती जाएगी, इतना छोटा हो जाएगा कि लगभग वो जीरो हो जाएगा आपका, ठीक है। सो उसके लिए हम लेते हैं बेटा limit delta x approach to zero. तो delta x approach to zero को लिमिट का मतलब होता है कि हमने जो गैप है दो पॉइंट का वो बहुत ही कम करते जा रहे हैं, ठीक है। तो हम लेंगे limit delta x approach to zero, ठीक है जी। तो बेटा जी जब हम ये करते हैं ना, तो ये जो चीज आप देख रहे हो delta delta y upon delta x, ये एक्चुअली में चेंज होके बन जाता है d y upon d x. D y या डी एक्स में डेल्टा की जगह क्या लग जाएगा, डी डी लग जाएगा। अब ये डी क्या है बेटा, मैं आपको बताता हूं, इसको बोलते हैं इन, मतलब कहते हैं ना इसको very very small change in x के हिसाब से very very small change in y क्या हो रहा है। सो इनफाइनाइटेसिमली स्मॉल कहते हैं वैसे इस चीज को, तो मैं थोड़ा इसको इजी <laughs> बनाने की कोशिश कर रहा हूं। मतलब ये कि अभी तक हमने ये पढ़ा कि ग्राफ के अंदर मेरे पास पॉइंट बहुत दूर दूर थे, ठीक है, तो ऑन एन एवरेज कितना चेंज होता हमने वो फाइंड किया। लेकिन जब मैं पॉइंट बहुत नजदीक लेके आता हूँ ना कर्व के अंदर, तो वो पॉइंट इतना नजदीक आ जाता है कि अगर मैं एक्स में थोड़ा सा भी चेंज लेके आऊंगा तो उसमें जो वाई में थोड़ा सा भी चेंज आएगा वो भी मुझे यहाँ पे मिल जाएगा इस फंक्शन से। तो differentiation एक्चुअली क्या करता है, differentiation एक ऐसा MATHEMATICAL TOOL है जो आपके y में जो चेंज आ रहा है with a small change in x, उसको कैलकुलेट करने में आपकी हेल्प करता है। तो पहले ऑन एन एवरेज हम कैलकुलेट कर रहे थे, तो अब ये हो गया कि पॉइंट बाय पॉइंट अगर x में थोड़ा सा भी चेंज आ रहा है, पॉइंट बाय पॉइंट, अब एक लाइन में कितने करोड़ों पॉइंट्स होते हैं, तो पॉइंट बाय पॉइंट आपके x में जो चेंज आ रहा है उस हिसाब से y में क्या चेंज आएगा वो कैलकुलेट करने में differentiation आपकी हेल्प करता है। है ना कमाल की चीज। सो, अब इसका क्या करना है, ऑब्वियस इसका हमें कुछ नहीं करना, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए था, क्योंकि differentiation की जब शुरुआत होती है तब यहीं से शुरुआत होती है। और दूसरी बात मैं आपको ये भी बता देता हूं कि मैंने आपको ये क्यों बताया, क्योंकि आप जब लिमिट्स एंड फंक्शन स्टडी करेंगे मैथमेटिक्स के अंदर, उसके अंदर जैसे मान लीजिए आज मैं आपको ये बोल दूं कि यार y is equal to, ठीक है, sin x है सपोज, ठीक है, अब y क्या हो गया, मेरा डिपेंडेंट वेरिएबल हो गया, sin x जो है ये फंक्शन हो गया जो x पे डिपेंडेंट है ना, तो y sin x है जो x की वैल्यू पे डिपेंडेंट है आपका। तो अगर मैं इसकी differentiation करता हूं, जैसे dy by dx अगर करूंगा तो मेरा क्या रिजल्ट आएगा, वो रिजल्ट जानने के लिए हम इस sin x को इसके अंदर पुट करके limit delta x approach to zero करके इसको सॉल्व करते हैं, और सॉल्व करने के बाद जो हमारा रिजल्ट आता है हमें उस रिजल्ट को याद रखना होता है। तो इसलिए मैंने आपको बताया कि एक्चुअली ये क्या चीज़ है। तो बेसिकली क्या है कि अगर मेरे पास कोई भी एक फंक्शन है, उस फंक्शन का अगर मैं चेंज निकालना चाहता हूं विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो dy by dx क्या बताता है, infinitesimally small change in x में मेरे y में जो स्मॉल चेंज आ रहा है वो कैलकुलेट करने में ये हेल्प करेगा। और ये करने के लिए उस फंक्शन को ये वाला जो फॉर्मूला है इसमें सब्स्टिट्यूट करना पड़ता है, उसकी लिमिट्स लेनी पड़ती है delta x approach to zero करके, और फाइनली फिर हमारे पास एक रिजल्ट आता है। उस रिजल्ट को हमें याद रखना होता है कि अगर मेरे पास sin x आ गया और अगर मैं उसका स्मॉल चेंज निकाल रहा हूं x का, तो उसकी क्या रिजल्ट होगी वो हमें याद रखना पड़ता है। तो बेसिकली होता क्या, जैसे मैं आप इसके लिए बता देता हूँ, जैसे साइन एक्स को अगर मैं मान लीजिए इस फॉर्मूले में डाल दूँ और limit delta x approach to zero, तो लिमिट्स एंड फंक्शन के आपको इतना पता नहीं है तो मैं अभी इसमें नहीं जाऊंगा। बट ये है कि जब हम इसमें पुट करेंगे, ये लिमिट्स लगाएंगे delta x approach to zero, तो आपका जो रिजल्ट है बेटा वो यहाँ पे कॉस एक्स आ जाता है। तो हम याद ये रखते हैं कि अगर मेरा फंक्शन हो गया y is equal to sine x, तो अगर मैं इसका डेरिवेटिव करता हूँ विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो ऑटोमेटिकली मतलब हो जाएगा कि d by d x of sine x. तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर कॉस एक्स आता है। तो हमें बेसिकली ये रिजल्ट्स को याद रखना है अपने इस चीज को समझने के लिए। तो आप ये कह सकते हो कि अगर मेरे पास साइन एक्स है और साइन एक्स के केस में अगर मैं small change in y with respect to x निकाल रहा हूं तो उसकी वैल्यूज वही होंगी जो कॉस एक्स की डिफरेंट डिफरेंट एक्स की वैल्यू डाल के हमें मिल जाएंगी। तो बहुत इंटरेस्टिंग चीज है ये मैथमेटिक्स के अंदर, बट ऑफ कोर्स हम फिजिक्स पढ़ रहे हैं तो हम इतने डिटेल में नहीं जाएंगे, बट मेरे को था कि आपको थोड़ा समझ में आए कि स्मॉल चेंज मतलब ग्राफ में हल्का सा भी अगर एक्स में चेंज आ रहा है तो वाई में हल्का सा जो भी चेंज आएगा वो कैसे कैलकुलेट करूंगा, वो यहां से कैलकुलेट करूंगा, ठीक है। और इसी चीज को ग्राफिकली थोड़ा समझना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्राफिकली इसका क्या मतलब है, बड़ा अल्टीमेट मतलब है इसका। तो ग्राफिकली क्या होता है, आप ये समझने की कोशिश करें कि देखिए मेरा भाई ये है, देखो ये मेरा y हो गया, ये मेरा x हो गया, और आप जानते हैं ये मेरा ग्राफ था, राइट। तो इस ग्राफ के अंदर मैंने क्या कहा कि पॉइंट इतने एक दूसरे के नज़दीक आ चुके हैं कि मतलब वो लगभग एक ही पॉइंट आपको नजर आएगा। सो बेटा जी एक्चुअली में क्या होता है कि इस पॉइंट के अंदर हम इस, क्योंकि वो अब दो डिफरेंट पॉइंट से एक पॉइंट बन चुका है, तो हम क्या करते हैं कि इसके ऊपर ना एक टेंजेंट को ड्रॉ किया जाता है। क्या किया जाता है, टेंजेंट। टेंजेंट क्या होता है कि वो लाइन जो सिर्फ एक पॉइंट ऑन द कर्व से टच करे और बाकी वो नीचे ऐसे टच करता है लाइक दिस एक्स एक्सिस के साथ। तो मजे की बात यह है कि किसी ग्राफ के अंदर जब हम एक्चुअली किसी फंक्शन का differentiation निकालते हैं तो वो उस ग्राफ का स्लोप भी हमें बताता है। क्या बताता है, स्लोप। क्यों? अरे स्लोप पढ़ा तो है हमने। स्लोप का मतलब क्या होता है कि y में कितना चेंज आ रहा है विद रिस्पेक्ट टू x, ठीक है। और dy by dx actually बताता है कि किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर उसका स्लोप क्या है। अदरवाइज स्लोप फाइंड करने के लिए हम क्या करते थे, y2 minus y one upon x two minus x one करते थे दो डिफरेंट पॉइंट्स के लिए। तो dy by dx क्या करता है कि एक, एक पर्टिकुलर पॉइंट पर स्लोप कितना है ग्राफ का वो कैलकुलेट कर देता है। अदरवाइज क्या करना पड़ता है, दो पॉइंट लेकर उनको ज्वाइन करके डेल्टा एक्स अलग फाइंड करते थे, डेल्टा वाई अलग से फाइंड करते थे और उसके बाद स्लोप फाइंड करते थे, राइट। अभी क्या कर रहा है कि पूरे ग्राफ में कोई भी एक पॉइंट उठा लो, उस एक पॉइंट पर आप एक टेंजेंट ड्रॉ कर दो और वो पॉइंट एक्चुअली में मतलब उस पॉइंट पर मेरा स्लोप क्या होगा ग्राफ का वो dy by dx करके मैं कैलकुलेट कर सकता हूं। तो ये एक ब्यूटी है इस differentiation की।
और आप चाहें तो ये भी कर सकते हो कि टेंजेंट आप ड्रॉ कर लो कि बीच में मान लो आपको एंगल थीटा आपको पता ही है, तो आपको पता कि अगर मैं टेन थीटा कर दूँगा तो भी मुझे स्लोप मिल जाता है। तो ये जो चीज आपको मैंने यहाँ पे लिख कर दी है ना, ये बहुत ही अल्टीमेट चीज है। ये आपने समझना है कि किसी भी ग्राफ के अंदर, जैसे y और x का ग्राफ है, तो उसके अंदर अगर मैं y का differentiation कर दूँ विद रिस्पेक्ट टू x, तो वो मुझे क्या देता है, स्लोप देता है। और स्लोप को फाइंड करने का तरीका क्या है, आप किसी पॉइंट पर टेंजेंट ड्रॉ कर दो, वहाँ पे जो एंगल सबसेंड करेगा, एक्यूट एंगल जो सबसेंड करेगा, एक्यूट और ऑब्ट्यूज जो भी एंगल डालेंगे उससे स्लोप मुझे यहाँ पे मिल जाता है। तो ये है ब्यूटी मेरी differentiation की, समझ में आ गया। बाकी देखिए मैंने आपको ऑलरेडी अभी जस्ट यहाँ पे बताया कि जैसे मेरे पास डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस होते हैं, उन सभी फंक्शन को इस फॉर्मूले में डाला जाता है। इस फॉर्मूले में डाल के हम बार बार उसको सॉल्व करते हैं, फाइनल जो रिजल्ट आता है हम उसको याद रखते हैं। अब ये तो है नहीं कि हम हर एक फंक्शन के लिए ऐसा करते जाएँगे, बट ऑफ कोर्स हमारे फिजिक्स के अंदर जो जो कॉमन फंक्शंस हैं जो बार बार रिपीट होते हैं, जिनका इस्तेमाल चाहे हमें कॉम्पिटिटिव लेवल तक करना हो, तो उन फंक्शंस को एक बार हम अच्छी तरह देख लेते हैं, उनके रिजल्ट्स को हम अच्छी तरह स्टडी कर लेते हैं, बिकॉज उनकी जरूरत हमें होगी। तो चलिए अब वो कौन से आ, मतलब रिजल्ट्स हैं वो हम अभी याद कर लेते हैं। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में तो आपको रूल्स के बारे में बताऊँगा ही, और हाँ अभी जो मैं आपको अभी बता रहा हूँ इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस भी कराऊँगा ताकि एक बार आपको समझ में आ जाए कैसे इसको अप्लाई करना होता है, ठीक है। तो चलिए जल्दी से मैं आपको जो इनके रिजल्ट्स हैं, डिफरेंट फंक्शन के जो जो रिजल्ट्स हैं उनकी तरफ आपको लेके चलता हूँ। सो देखिए जैसे मैंने आपको कहा कि कई सारे फंक्शंस जो हैं उनको उस फॉर्मूले में डाल के हम अपना रिजल्ट फाइंड करते हैं, तो हमें रिजल्ट याद रखना होता है। तो शुरुआत करते हैं एक एक करके। आई होप आप एंड ऑफ दिस थिंग आपको ये याद हो जाएगा। और एक बात ध्यान रखें बेटा कि बहुत सारे फॉर्मूलेज हैं, लेकिन जो हमें यूज़ करने होते हैं बार बार, मैं सिर्फ वही वाले फॉर्मूलेज आपको दे रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक एक करके। तो देखिए बेटा, सबसे पहला जो हम यूज़ करेंगे यहाँ पे वो है कि अगर मान लीजिए कि मैं किसी भी फंक्शन का डेरिवेटिव कर रहा हूँ, बट वो फंक्शन क्या है आपका, कांस्टेंट है। अब what do you mean by constant? Constant होता क्या है आपका? देखिए कांस्टेंट के अंदर ना एक तो कोई भी न्यूमेरिकल वैल्यू है वो कांस्टेंट ही होती है, जैसे वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, ये नंबर्स क्या हैं, ये कांस्टेंट्स हैं। इसके अलावा ऐसे वेरिएबल्स जो एक्स ना हो, जैसे कि ए, ठीक है। अब जो ए है और नीचे आप जो चेंज ला रहे हो वो एक्स का चेंज ला रहे हो, और ऊपर कोई एक्स तो है ही नहीं, तो मतलब वो कैसे ट्रीट किया जाएगा, एज ए कांस्टेंट ट्रीट किया जाएगा। या फिर पाई की वैल्यू हो गई, ये कांस्टेंट हो गया, या ई की वैल्यू हो गई, ये कांस्टेंट्स है। तो ये सब कांस्टेंट्स होते हैं, ठीक है। सो क्योंकि ये कांस्टेंट वैल्यू है, कांस्टेंट जिसमें कोई चेंज नहीं आता, और आप क्या फाइंड कर रहे हो कि x में कितना चेंज आ रहा है with respect to this function. तो मैंने कहा ना क्योंकि कांस्टेंट इसमें कोई चेंज नहीं आता, सिर्फ इसलिए इसका आंसर बेटा क्या होता है, जीरो होता है।
तो कभी भी कोई कांस्टेंट टर्म हो और अगर आप क्या कर रहे हो उसका डेरिवेटिव कर रहे हो तो आंसर जीरो आ जाएगा। एग्जाम्पल देता हूँ, don't worry. Example में जैसे कि अगर आपसे ये कहूँ कि मेरे पास मान लीजिए मुझे डेरिवेटिव करना, अच्छा मेरी बात समझो इसका मतलब क्या है बेटा। डी बाई डी एक्स का मतलब होता है ऑफ वाई कर देता हूँ, थोड़ा थोड़ा समझाना आसान हो जाएगा, ठीक है। ओके, सो इसको कहते क्या है, इसको कहते हैं differentiation ऑफ वाई, वाई का differentiation कर रहा हूँ विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो ये मतलब है कि मैं वाई के अंदर चेंज पता कर रहा हूँ, एक्स के चेंज की, एक्स का, एक्स में जो चेंज लेके आया उसके सामने वाई में कितना चेंज आ रहा है वो मैं पता करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये मतलब होता है बेसिकली इसका। ओके, सो जैसे मैंने कहा कि बेटा d by d x of मान लीजिए नाइन है, अब जो ये एक्स है ये नाइन है, देखो सिंपल सी बात है, अगर नीचे जिससे आप differentiation कर रहे हो अगर वो मैच ना करे अंदर वाले फंक्शन के साथ तो मतलब वो कांस्टेंट ही होता है, तो इसका आंसर जीरो आ जाएगा। सिमिलरली अगर मैं कर दूँ d by d x of मान लीजिए ए, अब ये जो वेरिएबल तो है बट ये एक्स तो नहीं है, जिससे आप डिफ्रेंशिएट कर रहे हो वो तो नहीं है, इसलिए इसका आंसर क्या आ जाएगा आपका जीरो आ जाएगा। तो बस ये मेरा सबसे पहला रूल है इसको करने का। अब हम बात करते हैं रूल नंबर टू की। अब रूल नंबर टू के अंदर ये देखा जाता है कि अगर आप किसी का डिफ्रेंशिएट कर रहे हो, ठीक है, एक ऐसे फंक्शन का जिसकी जो पावर है, जो पावर है वो आपकी पावर है एन, ठीक है, जैसे एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव करना या एक्स थ्री का डेरिवेटिव करना, एक्स क्यूब का मतलब एक्स की पावर फोर का डेरिवेटिव करना, तो उसका रूल क्या है? बहुत सिंपल रूल है। रूल ये है कि ये जो आपका पावर है इसको आप पहले आगे लेके आओगे, जैसे कि आप यहाँ पे ले आओ एन और एक्स को एज it is लिखकर उसकी जो पावर है उसमें वो आप माइनस वन कर दोगे। ये स्टेप नंबर वन होता है। और हमेशा आपने क्या करना है कि जिस फंक्शन के ऊपर पावर है उस फंक्शन का फिर से आपने डेरिवेटिव करना है, मतलब d x by d x आप करेंगे। तो अगर तो ये दोनों एक दूसरे के एग्जैक्टली सेम है तो तो कट के वन आ जाएगा, वहीं पे बात खत्म होती है। इस रूल को चेन रूल कहा जाता है। तो मैं आपको एग्जांपल के तौर पे समझाऊंगा, आपको और अच्छे से समझ में आएगा मैं क्या बोलना चाहता हूँ। मैं दो एग्जांपल देता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। जैसे कि अगर मान लीजिए मैं कहता हूँ कि मुझे करना है डी बाई डी एक्स, ठीक है, ऑफ एक्स की पावर फोर मान लीजिए, तो आप क्या करेंगे, ये जो पावर है ये आगे लेके आओगे और एक्स की जो पावर है उसमें आप एक वन माइनस वन कर देंगे, ठीक है, और साथ में d by d x of जिस फंक्शन की ये पावर थी, तो ये x के ऊपर है ना, तो यहाँ पे x से लिख दूंगा मैं, तो ये आपका आ जाएगा बेटा फोर एक्स क्यूब, और यहाँ पे डी एक्स और डी एक्स सेम ही है तो कट जाएगा बेटा, आंसर वन आ जाएगा। तो ये आपका फाइनल आंसर है। दूसरा एग्जांपल देता हूँ, मान लीजिए अगर आपके पास ये आ जाए कि d by d x of, ठीक है, Two x under the root, मान लो ये कर देता हूँ मैं यहाँ पे। तो पहले तो इसको समझो ये है क्या। अंडर रूट का मतलब होता है कि आपका जो टू एक्स है उस सारे की पावर है वन बाई टू। पहले तो आप ये समझें। अब इसमें जो फंक्शन है आपका वो है टू एक्स। प्लीज समझो मैं क्या कह रहा हूँ यहाँ पे। तो रूल क्या बोलता है कि फंक्शन जो है उसके ऊपर जो पावर है, पावर को पहले आगे लेके आओ, लो ले आए, फंक्शन को एज इट इज लिख दो, लो लिख दिया मैंने, और उसकी पावर में वन माइनस कर दो, लो जी मैंने माइनस वन कर दिया। उसके बाद आपको करना है d by d x of function. तो फंक्शन यहाँ पे टू एक्स था इसलिए यहाँ पे मैंने टू एक्स कर दिया। अब इसको कैसे सॉल्व करना है, इसके लिए हम करेंगे रूल नंबर थ्री। तो रूल नंबर थ्री ये बोलता है कि अगर मान लीजिए आप किसी का डेरिवेटिव कर रहे हो, जैसे कि मान लीजिए ए एक्स की पावर एन मान लेते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ ए एक्स की पावर एन, तो इसमें अगर आप देखेंगे दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं, पहले तो मल्टीप्लाई होने जरूरी है। तो इसमें ए क्या है, कांस्टेंट है, दिस वन इज कांस्टेंट, ठीक है, ये क्या है, कांस्टेंट है, और एक्स क्या है मेरा वेरिएबल है, वाई वेरिएबल, क्योंकि ये एक्स के विद रिस्पेक्ट टू आप इसका चेंज निकाल रहे हो, तो एक्स मेरा वेरिएबल है, और ये क्या है मेरा, दिस इज कांस्टेंट। और क्योंकि ये मेरा कांस्टेंट है और ये मल्टीप्लाई हो रहा है वेरिएबल के साथ, तो ये कांस्टेंट मेरा इस differentiation के बाहर आ जाएगा, मतलब it will be a d by d x of x की पावर एन। अब आप इसको जैसे सॉल्व करते हो, जैसे मैंने आपको यहाँ बताया वैसे आप इसको डिफ्रेंशिएट कर दोगे। सो, क्या आंसर बनेगा इसका, तो इसका बन जाएगा बेटा यहाँ पे, सो, मैं इसको यहाँ कर देता हूँ थोड़ा समझाने के लिए। So that will be one by two two x की पावर माइनस वन बाई टू, ठीक है, और साथ में क्योंकि मैंने अभी बताया ना ये, ये टू है कांस्टेंट एक्स वेरिएबल है, तो टू को मैं बाहर ले लेता हूँ, मल्टीप्लाई हो रहा है सब कुछ ये, और अंदर आ जाएगा बेटा d by d x of x. अब देखो दोनों एक दूसरे के बराबर हो गए, तो काट दो, तो यहाँ से देखो टू से टू भी आप कैंसिल कर सकते हो, कर दीजिए। तो फाइनली आंसर आ गया बेटा टू एक्स की पावर माइनस वन बाई टू। तो आप चाहें तो माइनस को प्लस करने के लिए नीचे ले आइए, टू एक्स की पावर वन बाई टू, तो इसको लिख सकता हूँ finally one by root of two x. तो ये बेटा इसका आंसर हो गया।
समझ में आया? चेन रूल करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एंड तक हमें मल्टीप्लाई करना है जब तक इसके पूरा जो d x by d x ना बन जाए, मतलब जब तक ये नहीं बन रहा तब तक ये मैं करता जाऊंगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे टू एक्स के बाद वन बाई टू था तो उसको मैं रूट ऑफ टू एक्स लिख दिया, तो आई थिंक ये बहुत ईजी है, आराम से आप कर लोगे। तो ये दो रूल्स इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है, एक ये वाला एक ये वाला। आई होप ये दो रूल आपको अच्छी तरह समझ में आ गए। कांस्टेंट है बाहर ले लो बस, बाकी अंदर जो मैंने ऑलरेडी सिखा दिया क्या करना है, पावर आगे ले आओ कर रहे हो। और सबसे बड़ी बात यह कि जो फंक्शन होता है उस फंक्शन का क्या करना है, समझ आ गया ना, मतलब क्या था ये मैं कह रहा था आपको। डन, ओके। ये हो गया चार, सॉरी तीन रूल बताए अभी आपको मैंने। Next rule, next rule, next result, not rule, result है ये आपका। तो नेक्स्ट रिजल्ट है बेटा, जैसे कि आप डी बाई डी एक्स करते हो फोर्थ नंबर पे, इसको लिख लो, ये लिखते जाना जितने भी बातें बता रहा हूँ आपको, बुक में ऐसे नहीं मिलती एग्जाम्पल के साथ, तो आई थिंक आपकी हेल्प हो जाएगी। तो जैसे डी बाई डी एक्स है और आपको साइन एक्स का आपने डेरिवेटिव निकालना है, तो इसका आंसर होता है बेटा कोज ऑफ एक्स। और ये जो आप ये देख रहे हो ना एंगल, या इसको आर्ग्यूमेंट कहते हैं, इस आर्ग्यूमेंट का फिर से एक बार डेरिवेटिव किया जाता है। मैंने कहा ना चेन रूल चलता रहेगा आपका लगातार लाइक दिस। इसके भी दो एग्जांपल दे देता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा मैं क्या बोलना चाहता हूँ। जैसे कि अगर मैं आपसे कहूँ कि मुझे निकालना है d by d x of, मान लीजिए साइन ऑफ, ठीक है, टू एक्स, मान लीजिए ये कर लेते हैं, या फिर एक्स स्क्वायर कर लेते हैं, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट बनाते हैं अपने लिए, ठीक है, मान लेते हैं इसको थोड़ा बिट कॉम्प्लिकेट बनाते हैं, थोड़ा, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, एक्स स्क्वायर ये हमारे में इतना हैवी नहीं है, बट हाँ यूज़ तो होते हैं सारे। सो, अब देखिए ये पूरा फंक्शन है, आर्ग्यूमेंट है, ये पूरा एंगल है। तो साइन का मैंने क्या बोला, पहले आप बनाएंगे cos of the argument that is x square, और साथ में मैंने क्या कहा था कि जो भी आपका आर्ग्यूमेंट होगा आप उसका फिर से डेरिवेटिव कर देंगे। अब ये तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ ना, इसको अलग से मैं आपको करके दिखाता हूँ। देखिए d by d x of x square, अभी क्या बताया था मैंने, एक्स की पावर एन वाला फॉर्मूला, पावर आगे आ जाएगा और एक्स की पावर में टू माइनस वन कर दूंगा और ये मेरे पास आ जाएगा टू एक्स। तो मतलब जब आप इसको डेरिवेटिव करोगे आपका आंसर टू एक्स आ जाएगा। तो फाइनली आपका जो आंसर है वो आएगा cos of x square multiply by dot मतलब मल्टीप्लाई इंटू टू एक्स। अब प्लीज याद रखें ये एक एंगल है, बट डेरिवेटिव करने के बाद अब ये एंगल नहीं रहा, तो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई मत कर देना, ये कभी नहीं करते मल्टीप्लाई, ये दोनों अलग अलग चीजें हैं। तो टू एक्स का क्या करना है, आगे ले आओ बस, मतलब ये बन जाएगा two x cos of x square and that is your answer. तो इस तरह से आप इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक्चुअली हम कर क्या रहे हैं, ताकि आपको क्लैरिटी हो कि अदरवाइज साइन एक्स को सीधा कोज एक्स कर दीजिए, आपका आंसर आया था, कोई बड़ी बात नहीं है। बट ये समझना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका कि एक्चुअली में किया क्या है हमने यहाँ पे।
अब हम बात करते हैं फिफ्थ की। जैसे साइन एक्स किया वैसे कोज एक्स करेंगे, तो बेटा d by d x of, अगर मान लीजिए मैं कोज एक्स करवाता हूँ तो ये आ जाएगा बेटा d by d x, result याद करना था मैं फिर इसको करने लग गया सॉल्व। सो ये आ जाएगा बेटा आपके पास माइनस ऑफ साइन एक्स, और साथ में मैंने क्या कहा था कि आर्ग्यूमेंट जो है उसका फिर से आप क्या करेंगे, डेरिवेटिव तो करके रहेंगे। अब हम बात करें सिक्स्थ की, तो अब हम बात करेंगे d by d x of tangent of x का, ठीक है। तो क्या करेंगे, जो टेंजेंट है वो होता है बेटा सेकेंड स्क्वायर एक्स, और फिर से मैं वही बताऊंगा बेटा d by d x of जो आपका आर्ग्यूमेंट है एक्स, वो आप जरूर यहाँ पे करेंगे, ठीक है जी। तो ये आपने यहाँ पे करना है। ओके, सो एग्जांपल दे देता हूँ फिर से आपको। अब मैं टू एक्स स्क्वायर लेता हूँ, <laughs> जैसे कि d by d x of tan of two x का स्क्वायर, जैसे मान लो ये ले लिया मैंने, तो ये पूरा आर्ग्यूमेंट है, पूरा फंक्शन है। तो क्या बनाएंगे, पहले आप उसका बनाएंगे second square, that is two x का square into d by d x of आपका आ जाएगा टू एक्स का स्क्वायर। ये आपने करना है। आ, ये हो गया आपका second square into two x का स्क्वायर। अब इसको मैं अलग से सॉल्व करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए, so d by d x of two x का स्क्वायर, देखिए एक्स तो वेरिएबल है बट टू नहीं है, कांस्टेंट है, बाहर ले आओ पहले इसको। तो ये बन जाएगा आपका two d by d x of x square. अब ये एक्स की पावर एन वाला फॉर्मूला लगेगा, एन एक्स की पावर एन माइनस वन वाला। सो टू इंटू ये पावर आगे लेके आओगे, एक्स लिखोगे और उसकी पावर में आ जाएगा बेटा आपका minus one, two minus one, that's it. बाकी आप फिर से अगर डेरिवेटिव करते हो फंक्शन का, d by d x of x ही आ जाएगा, तो रिजल्ट आपका वन ही है, कट के वन आ जाएगा। तो फाइनली आंसर बन गया बेटा फोर एक्स आपका बन जाएगा यहाँ से, ठीक है। जब आप सोल्व करेंगे तो आपका आंसर फोर एक्स आएगा। तो मतलब ये कि मल्टीप्लाई बाय फोर एक्स, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी कहा कि ये वैल्यू अलग होती है और ये आर्ग्यूमेंट अलग होते हैं, तो मतलब आर्ग्यूमेंट या एंगल, ये एंगल होता है तो उसके साथ आपने उसको अलग रखना है। फोर एक्स अलग कर दीजिए तो ये आ जाएगा बेटा four x into second square two x का स्क्वायर, और यहाँ से आपका इसका आंसर आ जाता है। तो मैं आपको साथ साथ ये भी बता रहा हूँ कि अगर फंक्शन वेरी करेगा तो क्या आपने करना है। तो इजी बहुत है बट करना जरूर है, ठीक है। तो इस तरीके से बेटा आप अपना ये जो ये वाला पार्ट है ये समझ लेते हैं। चलिए अब आपको लेके जाता हूँ कि अगर मेरे पास कोई लॉग का फंक्शन है तो उसको कैसे करना है, वो भी आपको आना चाहिए। चलिए मैं वो बताता हूँ आपको। अब जैसे कि मान लीजिए अगर मेरे को कोई कहता है कि सर आपने d by d x of नेचुरल लॉग ऑफ एक्स जो है ये आपने करना है, ठीक है, that is natural log of x, ठीक है। अब ये क्या है क्या नहीं है इसके बारे में हम बाद में कभी बात करेंगे, बट ये फंक्शन है, ठीक है। तो इसका आंसर होता है बेटा वन बाय एक्स, ठीक है, one by x into d by d x of that function x. तो ये बेटा इसका आंसर है। uh, जैसे कि एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि मान लीजिए कोई मेरे को ये देता है, कहता है कि d by d x of मान लीजिए natural log of x square है, अगर मेरा एल एन होता है बेटा, ये एन है, एक्स नहीं है, एल एन है, ठीक है। तो ये मेरा फंक्शन है ना, तो क्या बोलता है कि वन बाय फंक्शन, तो मतलब वन बाय आर मतलब जो है एक्स स्क्वायर यहाँ आ जाएगा, और फिर मैं d by d x of यही वैल्यू कर दूंगा एक्स स्क्वायर। अब आपको पता लग गया होगा एक्स स्क्वायर का क्या करना है, टू आगे आ जाएगा, एक्स के बराबर टू माइनस वन, तो one by x square into यहाँ पे आ जाएगा टू एक्स आपका। अब ये एंगल नहीं है, ये वैल्यू है, ये भी वैल्यू है, अब आप इसको कैंसिल कर सकते हो, तो फाइनली आपका आंसर आ जाएगा two by x and that is your answer. तो इस तरीके से आपने ये वाली जो differentiation है ये करनी है, बहुत सिंपल है, आराम से आपने समझना है कि कैसे हम इसको कर रहे हैं स्टेप बाय स्टेप को, ठीक है। इसके अलावा हम एक और, एक और करेंगे, that's it, उससे ज़्यादा हमें करने की जरूरत नहीं है। बाकी अगर बाई चांस कुछ हुआ तो मैं साथ साथ डिटेल में आपको समझाता जाऊंगा, बट ये मिनिमल है, मतलब मिनिमम जो आपने करना ही करना है, इसलिए मैं आपको ये बेटा ये सारी बातें बता रहा हूँ कि कैसे आपने इसको करना है। So this is question, this is seventh result. अब हम बात करेंगे एट्थ रिजल्ट की। Uh, जैसे कहता है कि d by d x of e की पावर एक्स, जैसे ये हमारे पास आ गया, तो इसका आंसर पता क्या होता है, इसका आंसर होता है ई की पावर एक्स ही, बट साथ में इसके फंक्शन का जो ध्यान रखना कि हमें वो यहाँ पे फिर से differentiation करना है। एग्जाम्पल के तौर पे बताता हूँ, जैसे कि कोई कहता है कि भाई d by d x of मान लीजिए कर दीजिए आप ई की पावर एक्स स्क्वायर, मान लीजिए ये आपने करना है, तो अब ये ई की पावर में जितना भी वो एक फंक्शन है जिसका मैं फिर से डेरिवेटिव करूंगा, तो पहले तो आंसर आएगा ई की power x square as it is, और साथ में फिर करूंगा मैं d by d x of x का स्क्वायर, ये करना है मैंने। तो ई की पावर एक्स स्क्वायर तो है ही है, बट साथ में मैंने बता दिया एक्स स्क्वायर क्या करते हैं, पावर आगे आ जाएगी और पावर में टू माइनस वन तो वन ही रह जाएगा, तो इसको एज it is रहने देता हूँ। तो फाइनल आंसर है टू एक्स ई की पावर एक्स स्क्वायर, तो ये है आपका फाइनल आंसर। तो बस इस तरीके से आपने ये वाला differentiation कंप्लीट करना था, या ये वाले जो फॉर्मूलाज हैं इनको याद रखना है। तो बेसिकली ये आपके सारे फॉर्मूलेज हैं, ये मैंने एक एक एग्जांपल आपको बता दिया, I hope वो एग्जांपल आपको समझ में आ गया होगी कैसे आपने इसको करना है, ठीक है। इसके अलावा दो तीन सिंपल इसके रूल्स हैं, उन रूल्स के बारे में भी जान लीजिए ताकि हम फिर नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मैक्सिमा और मिनिमा आराम से स्टडी कर सकें, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए बेटा, सबसे पहला रूल क्या है? सबसे पहला रूल है, ये रूल नंबर वन है, ठीक है? रूल ये है कि अगर मान लीजिए मेरे दो तीन फ़ंक्शन आपस में ऐड हो रहे हो तो आप उनको इंडिविजुअली डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। मैं क्या बोलना चाहता हूँ? मैं ये बोलना चाहता हूँ कि जैसे कि for example rule number one में आपको बताता हूँ, जैसे d by d x हो ठीक है, मान लेते हैं कि x square plus two x plus one जैसे कि ये मेरे पास आया हुआ है। अब यहाँ पे तीन चीज़ें हैं, एक एक्स स्क्वायर है, एक टू एक्स है और ये वन है है ना? तो रूल ये कहता है कि आप इनको इंडिविजुअली अलग अलग डिफ्रेंशिएट कर सकते हो मतलब you can write like this d by d x of x square plus d by d x of two x plus d by d x of one ठीक है, ये अलग अलग कर सकते हो। अब इंडिविजुअली सॉल्व करना तुम्हें पता ही है, जैसे d by d x of x square है तो ये आपका टू एक्स आ जाएगा, ठीक है। अब ये टू कॉन्स्टेंट है, ये बाहर आ जाएगा, अंदर आ जाएगा d x by d x देखो टू बाहर आ जाएगा, अंदर आ जाएगा d x by d x और ये वाला क्या है कांस्टेंट कांस्टेंट का डेरिवेटिव ज़ीरो होता है तो ज़ीरो आ गया तो फाइनली आंसर आ गया बेटा टू एक्स प्लस टू तो ये इसका आंसर है। तो अगर कोई फ़ंक्शन आपस में ऐड हो रहे हो तो इंडिविजुअली आप सोल्व कर सकते हो। एक एग्जांपल और दे देता हूँ, जैसे कि कोई कहता है कि यार d by d x of ना मान लीजिए कोई कह देता है कि sine of two x plus one ये आपने इसका differentiation करना है। तो मैं कहूँगा यार पहले इनको अलग अलग कर देता हूँ मतलब एक, एक काम करते हैं, कहीं को ना प्रॉब्लम आया था सर अगर बीच में माइनस आ गया तो क्या हो गया, तो मैं आपको दिखा देता हूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इस चीज़ से, माइनस भी अगर आ जाएगा तो पहले इनको अलग अलग कर देते हैं। जैसे साइन ऑफ़ टू एक्स को पहले अलग से सॉल्व करूँगा मैं, ठीक है, टू एक्स को अलग से सॉल्व करूँगा, minus of d by d x of one, ये आ गया। ओके, साइन ऑफ का बन जाएगा बेटा cos of two x into d by d x of two x, और ये कांस्टेंट का डेरिवेटिव है तो ज़ीरो आ जाएगा। तो डेरिवेटिव ऑफ टू एक्स पता नहीं कितनी बार बता चुका हूँ, बट एक बार फिर से बता देता हूँ। टू एक्स का डेरिवेटिव करें तो टू बाहर आ जाएगा, अंदर आ जाएगा d x by d x, तो ये बेटा कट जाएगा, आंसर आपका टू आ गया, तो आंसर आ जाएगा two cos of two x. याद रखें उस टू को इस एंगल के साथ कभी मल्टीप्लाई मत करना, बस जो एंगल ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन जो होते हैं ना उनके साथ जो दिया जाता है वो उसका एंगल होता है, एंगल से मल्टीप्लाई नहीं करना बस आपने। So this will be your answer. तो इस तरह से आपने इसको करना था। क्लियर? I hope ये अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। तो ये रूल नंबर वन है आपका। अब हम बात करते हैं रूल नंबर टू की। रूल नंबर टू आपका ये कहता है कि मान लीजिए कि दो फंक्शन आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हो, जैसे कि एग्जांपल देता हूँ d by d x of x of sine x. देखिए अब आप देख सकते हो मेरे पास दो फंक्शन है, एक एक्स है और एक साइन ऑफ एक्स है, और ये आपस में क्या हो रहे हैं, यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहे हैं। और क्योंकि ये आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो हम क्या करते हैं, इनमें से किसी को भी आप चाहो अपनी मर्जी से, एक को हम मानते हैं फर्स्ट फंक्शन और एक मान लेते हैं सेकंड फंक्शन। और रूल ये बोलता है कि फर्स्ट फंक्शन को एज इट इज लिख दो और डेरिवेटिव कर दो आप सेकंड फंक्शन का, फिर सेकंड फंक्शन को एज it is लिख दो और डेरिवेटिव कर दो आप अपने फर्स्ट फंक्शन का। तो ये इसका मतलब है। तो जैसे कि अगर आप यहाँ पे देख सको तो फर्स्ट फंक्शन x है, तो मैंने पहले x लिख दिया, फिर differentiation किसका कर रहा हूँ मैं, साइन ऑफ x का, ठीक है, और उसके बाद मैंने बीच में प्लस का साइन होता है हमेशा, ठीक है, बीच में क्या आएगा, प्लस का साइन, तो मैंने प्लस कर दिया, sine of x into d by d x of x. तो first function differentiation of second plus second function differentiation of first, बीच में मल्टीप्लिकेशन है आपकी। तो x इंटू साइन x का होता है cos x, तो ये हो गया इसका प्लस आपका आएगा साइन ऑफ x, और dx से dx cancel हो गया तो आंसर वन, ठीक है, यहाँ पे वन आ जाएगा, that will be x cos x plus sin x and that will be your answer. किसी भी दो फंक्शन, कोई भी दो फंक्शन जब आपस में मल्टीप्लाई होंगे और मल्टीप्लाई वाले को हमने इस तरह से सॉल्व करना है, first function derivative of second plus second function derivative of first. तो ये था रूल नंबर वन, ये था रूल नंबर टू। अब हम करेंगे रूल नंबर थ्री, जिसमें दो फंक्शन जब आपस में डिवाइड होंगे तो हमें क्या करना है, तो चलिए अब जल्दी से वो देख लेते हैं। अब हम बात करनी बेटा रूल नंबर थ्री की। अब रूल नंबर थ्री में मैंने आपको कहा कि फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि मेरे पास अगर ऐसा आ जाता है कि d by D x आपने करना है साइन ऑफ x और नीचे डिवाइड में x है आपका, तो आप देख सकते हो कि ऊपर साइन x है और नीचे आपका x है। इसको बेटा ऊपर वाले को हम u बोलते हैं, नीचे वाले को v बोलते हैं। अगर ऊपर वाले को m बोलना, नीचे जो भी आपके मन में आता है वो करो। मैं चाहता हूं कि आपको थोड़ा सा छोड़िए, मैं इजी वे में बताता हूं आपको क्या करना है आपने। ये तो पता नहीं कि ऊपर वाले को न्यूमरेटर बोलते हैं और नीचे वाले को डिनोमिनेटर बोलते हैं, ये तो आपको याद रहेगा। बस अगर ये याद है फिर तो आप कर लेंगे। देखिए क्या करना है, सबसे पहले नीचे आपने करना है डिनोमिनेटर का स्क्वायर। क्या कर देंगे, डिनोमिनेटर का स्क्वायर कर देंगे और जो भी डिनोमिनेटर होगा वो पहले आप यहाँ लिखेंगे। अब आपने जो ऊपर वाला न्यूमरेटर है उसका डेरिवेटिव करना है, मतलब d by d x of numerator आपने यहाँ पे करना है। माइनस, इसमें माइनस होता है, फिर आप न्यूमरेटर पहले लिख दो और अब आप differentiation कर दीजिए डिनोमिनेटर का और आपका आंसर आ जाएगा। ये तरीका भी है करने का, और एक तरीका और भी होता है, जैसे कि पहले मैं आपको इस तरीके से करके दिखाता हूँ, फिर दूसरा तरीका भी बता देता हूँ, ठीक है। जैसे अब आप इसको देखिए, सबसे पहले अगर मुझे इसको सॉल्व करना है तो मैं कहूँगा नीचे बेटा क्या डिनोमिनेटर x है, नीचे आएगा x का स्क्वायर, फिर उसने कहा डिनोमिनेटर ऊपर लिखो, तो मतलब मैं x को एज it is लिख दूंगा और फिर करूंगा d by d x of numerator जो कि मेरे पास यहाँ पे है साइन ऑफ x, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करूंगा, माइनस का साइन। अब कहता है न्यूमरेटर लिखो, मैंने न्यूमरेटर लिख दिया और अब आप differentiation कर रहे हो किसका, आप differentiation कर रहे हो अपने डिनोमिनेटर का जो कि x था। तो ये आ जाएगा बेटा x cos of x, ये तो मैंने ऊपर वाला सॉल्व करके दिखाई दिया आपको ना, माइनस साइन ऑफ x, और नीचे आ जाएगा बेटा एक्स का स्क्वायर। तो एक तो ये तरीका है। अच्छा इनको अलग अलग करना कर लो, जैसे cos x upon x आ जाएगा क्योंकि x से एक x कटेगा और यहाँ पे आ जाएगा sin x upon x का स्क्वायर। सो ये आपका फाइनल आंसर होगा, ठीक है। एक और मेथड भी है, अगर आप चाहें तो उस मेथड से भी कर सकते हो। मेथड क्या है, वो ये वाला है। पहले तो ये सबसे अच्छा लगता है, जल्दी से आंसर आ जाता है इससे। नहीं करना, थोड़ा सा क्या करेंगे कि हम इसको थोड़ा चेंज करेंगे। चेंज कैसे करेंगे, देखिए ये जो वन अपॉन एक्स है, जब किसी फंक्शन को ऊपर लेके जाते हो तो उसकी पावर में माइनस वन आता है, मतलब एक्स की पावर माइनस वन, और यहाँ आ जाएगा आपके पास साइन ऑफ एक्स। तो देखिए ये फर्स्ट फंक्शन हो गया, ये सेकंड फंक्शन हो गया, बिल्कुल वैसे करो जैसे हमने आपको बताया हुआ है कि first function derivative of second, derivative of second plus second function derivative of first, ठीक है, ये आपका x की पावर माइनस वन। तो मैंने कहा ना तरीके बहुत होते हैं जी, <laughs> सभी से आंसर आ जाते हैं, बट आपको वही ना बेसिक पता होना चाहिए तो आ जाता है। देखिए अब यहाँ पे आएगा x की power minus one, sine x क्या बन गया बेटा, cos of x बन गया, राइट, प्लस अब देखिए साइन x, ये है x की पावर n वाला, तो क्या बताया था आपको मैंने, पावर को आगे लेके जाइए और x की पावर में आप क्या कर देंगे माइनस वन, ये माइनस वन कर दिया मैंने, ठीक है। तो ये आ गया बेटा आपका cos of x divided by x by minus one है, प्लस वन करने के लिए नीचे आएगा, प्लस ये आ गया आपका साइन ऑफ x, तो ये आ गया माइनस वन है ना, ये मल्टीप्लाई हो रहा है बेटा x की पावर में माइनस टू, तो ये माइनस वन प्लस को कर देगा माइनस, मतलब आ जाएगा आपके पास cos of x divide by x minus sine of x into x की पावर माइनस टू। अब माइनस को प्लस करने के लिए क्या करेंगे, cos of x divide by x minus of sine x divided by x का स्क्वायर। अब इसको देख लीजिए और इसको देख लीजिए, एक ही बात है, बट इससे थोड़ा जल्दी आ जाता है, थोड़ा सा इसमें टाइम लगेगा, बट देखो हो तो जाता ही है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये आपके तीन बेसिक रूल्स हैं जिनका इस्तेमाल करके आप अपने किसी भी एडिशन वाले फंक्शंस को सॉल्व कर सकते हो, मल्टीप्लाई वाले को सॉल्व कर सकते हो और डिवाइड वाले फंक्शंस को आपस में सॉल्व कर सकते हो। I hope आपको differentiation ये सब बातें अच्छी तरह समझ में आ गई होंगी आज के पार्ट के अंदर, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर हमने ये स्टडी किया कि differentiation एक्चुअली में होता क्या है, और हाँ हमने कुछ फंक्शन के जो रिजल्ट्स हैं जो उसको डिफरेंशिएट करके हमें आते हैं उनको हमने स्टडी किया। आपको मैंने कई सारे एग्जाम्पल दिए टू अंडरस्टैंड कि कैसे उसको अप्लाई करना है, और उसके साथ मैंने आपको तीन रूल्स बताए हैं कि जिस तरह से अगर कोई फंक्शन आपस में ऐड हो रहा हो, मल्टीप्लाई हो रहा हो, डिवाइड हो रहा हो, तो आपने उसको कैसे सॉल्व करना है। I hope आपको ये अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। लिख लिख के जरूर देखना और आपको एंड तक देखना, अच्छी तरह ये आ भी जाएगा। और हाँ, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.